Hello friends, welcome to my YouTube channel Uzma kitchens. तो आज हम बना रहे हैं रोस्टेड चिकन और इसको बिल्कुल यूनिक तरीके से हम रोस्ट कर रहे हैं। आपने इस तरह का चिकन नहीं खाया होगा कभी, ये बहुत ही क्रिस्पी होता है, बहुत ही टेस्टी होता है और इसको बनाना बहुत ही ईजी है। तो ये रेसिपी एक बार ज़रूर आप ट्राई करें और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो चलिए फिर ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और रोस्टेड चिकन बनाने की तरफ चलते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी चिकन बनाई है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होता है। और इस पर बस हल्का सा चाट मसाला छिड़क के इसको खाते हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है। तो यही वाला हम रोस्टेड चिकन बना रहे हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चिकन लिया है। चिकन मैंने यहाँ पे लिया है करीब डेढ़ किलो डेढ़ किलो चिकन है ये। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और यहाँ मैंने इसे चावल को भिगो के रखा है। करीब यहाँ पे चावल है, ये दो कप चावल है, उसको मैंने भिगो लिया है। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो चावल हमने करीब चार पाँच घंटे तक भिगो के रखा है ये। और अब ये चिकन जो है इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे। पहले चिकन को आप किसी पतीली में या भगोने में डाल लें, फिर उसमें करीब डेढ़ गिलास हमने इसमें पानी ऐड कर लिया है। चिकन को सबसे पहले हम उबाल उबालेंगे, तो इसलिए मैंने इसमें पानी ऐड करा है। पानी ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ, करीब आधा चम्मच। और इस फूड कलर को अच्छे से मिला लेंगे ताकि पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए, तभी वो चिकन में अच्छे से कलर आता है इसका। तो कलर के लिए हम इसको ऐड करते हैं। और आप देख सकते हैं पानी में अच्छे से मिक्स हो गया है। और मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। और नमक डालने के बाद अब इसको हम बॉयल होने के लिए रख देंगे। तो हम फ्लेम ऑन करके इसको उबाल लेंगे। इसको हम इतना उबालेंगे कि ये जो है चिकन थोड़ा सा एट्टी परसेंट तक जो है गल जाए। एट्टी परसेंट तक हमारा चिकन इसमें गल जाना चाहिए, यानी कि अगर हम जब इसको तोड़ें हाथ से तो उसके थोड़े से टूट जाए, रेशे अलग हो जाए इसके। तो इसको देखिए हम उबाल लेंगे, सिर्फ ज़्यादा इसकी बॉयल नहीं लगाएंगे, हम सिर्फ इसको दो बार उबाल लेंगे, जिससे कि इसकी खौल जो है इसमें दो बार आना चाहिए पानी में। तो देखिए इसमें खौल आना स्टार्ट हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसमें खौल अब अच्छे से आ गई है पानी में। तो एक बार चम्मच से इसको ऊपर नीचे कर देंगे।
तो इसको मैंने अब अच्छे से चला दिया है चम्मच से और इसमें एक खौल और अच्छे से आ गई है, यानी कि हमने दो खौल अच्छे से लगा ली इसमें। और अब इसका पानी पसा देंगे। इसके पानी का आप सूप भी बना सकते हैं। तो हम चिकन का पानी पसा लेंगे बिल्कुल। तो देखिए हमने इसको छन्ने में निकाल लिया है बिल्कुल, इसका पानी एकदम पसा दिया है। अब बिल्कुल देखिए इस तरह से इसकी बोटियाँ गल गई हैं। तो 80 परसेंट तक चिकन इसमें गल गया है अच्छे से। और अब हम चावल जो हमने भिगो के रखा था पाँच छः घंटे से, अब इसको हम पीस लेंगे। अगर आप चाहें तो चावल के आटे का यूज़ भी कर सकते हैं इसकी जगह पे, लेकिन ये चावल जो भीग के हम बनाते हैं ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा होता है और हल्के हल्के इसमें दाने आते हैं, मतलब थोड़े से बड़े बड़े, तो वो अच्छे लगते हैं। तो यहाँ हमने दो चम्मच ज़ीरा डाल लिया है इसमें और अब इसका हमने इसको पीस लिया है। तो अब इसमें हम सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। तो हम इसमें सबसे पहले चिकन डाल रहे हैं। चिकन डालने के बाद हमने जो पेस्ट बनाया है चावल का, वो हम इसमें डाल देंगे। तो हमने चावल का पेस्ट जो बनाया था वो इसमें डाल दिया है, मिला दिया है इसको। और अब इसमें डालेंगे हम नमक। नमक हम इसमें एक चम्मच डाल रहे हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और इसमें हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर दिया है। एक नींबू का रस भी इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो नींबू की जगह पे आप खटाई भी इसमें ऐड कर सकते हैं। खटाई को जो पिसा हुआ जो खटाई का पाउडर होता है वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने इसमें एक नींबू ऐड कर दिया है, नींबू का रस। बस ये ध्यान रहना चाहिए कि नींबू के इसमें बीज ना जाएँ, तो बीजों को पहले से निकाल लें, उसके बाद ही इसका रस निचोड़ें। और एक नींबू हमने इसमें निचोड़ दिया है। और अब इसको हम इसमें अब हमने एक चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारा जो सामान हमने इसमें मिलाया है वो अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें।
तो देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। तो हम इसमें थोड़ा सा कलर और ऐड करेंगे, इसका कलर थोड़ा सा अच्छा नहीं आ रहा है इस टाइम, तो हम इसमें थोड़ा कलर और ऐड कर देंगे। ऑरेंज फूड कलर हम इसमें और ऐड करेंगे। तो हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं एक चम्मच ऑरेंज फूड कलर। इससे इसका कलर अच्छा हो जाएगा और जब फ्राई कर लेंगे तब भी इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो हमने इसमें एक चम्मच ऑरेंज फूड कलर ऐड कर दिया है। तो इसको हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो भी हमने सामान इसमें डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और मिलाने के बाद हम सारा सामान इसमें इसको एक घंटे के लिए रख देंगे ताकि हमने जो जो सामान इसमें मिलाया है वो अच्छे से सब सेट हो जाए और ये चावल इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए, चिपक जाए इसमें अच्छे से। तो हमने इसको एक घंटे के लिए रख दिया है और ऊपर से हमने थोड़ा सा चाट मसाला और डाल दिया है। हमने यह चाट मसाला करीब दो चम्मच डाला है, तो इसको भी मिला देंगे अच्छे से। तो चाट मसाला डालने के बाद इसको एक बार फिर से हमने अच्छे से मिला दिया है और मिलाने के बाद अब इसको हम रख देंगे और एक घंटे के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने तेल गरम कर लिया है और इसको चिकन को रखे हुए एक घंटा भी हो गया है। तेल अच्छे से गरम करने के बाद ही हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड कर देंगे। तो हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड कर रहे हैं और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मैंने इसको फ्राई जो किया है नॉन स्टिक पैन में किया है। अगर आप चाहें तो कढ़ाई वगैरह में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि जो इसमें चावल वगैरह जो हमने लगाया है वो बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो इसको हम तेज़ फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि चिकन हमारा जल रहा है, अच्छे से फ्राई नहीं हो रहा है, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा फ्लेम को मीडियम कर लें, लेकिन इसको थोड़ा देर तक फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए चिकन बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गया। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है बिल्कुल, इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी हो गया है। तो अब हमारा चिकन बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए और इसको निकाल लें और चाट मसाला छिड़क के इसको सर्व करें, बहुत अच्छा लगता है खाने में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.